Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज एक और शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। फ्रेंड, दुनिया की बहुत ही बड़ी कंपनी है जो कि 500 फॉर्च्यून कंपनी में दोस्तों आती है, उसका नाम है Halliburton. सो दोस्तों ये एमएनसी कंपनी है, यहाँ पर कंपनी रिक्रूट कर रही है associate mechanical engineer. So large scale पे हायरिंग है, मिस मत करना, पूरा डिटेल में आपको बता रहा हूँ किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। लोकेशन आपकी यूनाइटेड किंगडम के लिए है, ठीक है। सो दोस्तों अच्छे पैकेज के साथ कंपनी यहाँ पर रिक्रूट कर रही है। अब आप अपने अप्लाई किस तरह करना, आपने अपना गूगल खोलना और गूगल के अंदर लिख देना है Halliburton करिए। जैसे ही आप लिख के दोस्तों सर्च करेंगे, सबसे पहला लिंक यहाँ पर कंपनी का पेज का आ जाएगा। इसको क्लिक करते आप कंपनी की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। सो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर आप पहुंचेंगे तो यहाँ पर लिखा होगा view all jobs. View all jobs पे आपने क्लिक करना है। दोस्तों इससे पहले कहूँगा अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। सो दोस्तों जैसे ही आपने यहाँ पर दोस्तों पहुँचेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा आएगा सर्च बाय कीवर्ड और सर्च बाय लोकेशन। सो दोस्तों इस कंपनी में बहुत वैकेंसीज है, बहुत लार्ज स्केल पे हायरिंग करती है, तो काफ़ी वैकेंसीज है यहाँ पर। तो इसको सर्च करने के लिए आपने यहाँ पर क्या करना है, एसोसिएट लिख देना। जैसे ही आप एसोसिएट यहाँ पर ऊपर लिखेंगे और नीचे जो है आप यहाँ पर uk लिख दें, ठीक है। तो uk से क्या होगा, यूनाइटेड किंगडम होगा। आप यहाँ पर वैकेंसी देख सकते हैं, 1015 वैकेंसीज आ रही हैं। तो यहाँ पर जैसे हम ये लिख के सबमिट करेंगे तो लेटेस्ट uk की लेटेस्ट वैकेंसी है जिसके लिए कंपनी सर्च कर रही है, उसका रिजल्ट हमने निकाल दिया 7 रिजल्ट। अब देखेंगे यहाँ पर अलग अलग वैकेंसीज कैसे देख सकते हैं। 8 जून की जो वैकेंसी है एसोसिएट मैकेनिक टेक्नीशियन की है, एबरडीन जो है जगह ग्रेट ब्रिटेन इंग्लैंड के अंदर है, वहाँ पर उसके लिए जगह है। अब यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं जो वैकेंसी है associate mechanical engineer second last आपको दिख रही है एबरडीन ग्रेट ब्रिटेन के अंदर 10 जून के जो है ये वैकेंसी है। दोस्तों काफ़ी इंडियंस यहाँ पर काम भी करते हैं इस कंपनी में, अच्छी अच्छी सैलरी ले रहे हैं, लाखों करोड़ों के पैकेज ले रहे हैं। अगर आप भी इसका पार्ट बनना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देख लेना। अब देखिए एसोसिएट मैकेनिकल इंजीनियर की जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इसका फर्दर पेज यहाँ पर ओपन होगा। अब ये वैकेंसी जो कंपनी ने डाली है वो डेट 10 जून को डाली है और कंपनी यहाँ पर लिख रही है we are looking for the right people, people who want to innovate, achieve, grow and lead. So we attract and retain the best talent by investing in our employees and empowering them to develop themselves and their careers. Experience the challenges, rewards, opportunity of the working for one of the world's largest provider of products and services to the global energy industry. So दोस्तों इस तरह की R and D mechanical engineer company को चाहिए एसोसिएट, जो कि इस तरह की आपकी job डिस्क्रिप्शन रहेगी। आप यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, अंडर सुपरविजन आपको काम करना है। अप्लाइज फंक्शनल स्पेसिफिकेशन है, using engineering tools to design hardware for product changes and new development. Assist करना in preparing component specifications, follows work processes to document design and prepare material for design reviews. इस तरह की दोस्तों आपकी यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी। क्वालिफिकेशन भी दोस्तों आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, skills required through the completion of under graduate degree in mechanical इंजीनियरिंग और सिमिलर डिसिप्लिन। तो दोस्तों अगर आपके पास मैकेनिकल में डिग्री है, सिमिलर आपका आ गया इंडस्ट्रियल, ऑटोमोटिव, ठीक है, तो अगर यहाँ पर इसमें चीज़ में आपने की है तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। जो मैकेनिकल से रिलेटेड बैकग्राउंड जो है वो यहाँ पर कैंडिडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक्सपीरियंस देखिए कंपनी ने क्या लिखा, proficient in mechanical parts design, taking interfaces, material selection and performance envelope in consideration, understanding how to go from basic principle to finish prototype. So दोस्तों ये जो वैकेंसी है, इस तरह की जो वैकेंसी रहती है ये एंट्री लेवल वैकेंसीज होती हैं एसोसिएटेड। इसमें कई बार कंपनी डायरेक्ट फ्रेशर भी रख लेती है और कई बार एक्सपीरियंस भी रख लेती है। अब यहाँ पर कंपनी ने एक्सपीरियंस लिखा नहीं है, बट जो एसोसिएट की वैकेंसी है वो एक से दो साल तक का एक्सपीरियंस जिन्हें होता है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। अगर आपके पास एक साल का भी एक्सपीरियंस है या दो साल का भी एक्सपीरियंस है तो भी यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पर जो है अंडर काम करना होता है सुपरविजन में और आपको यहाँ पर सीखना है। जैसे ही आप सीख कर आगे बढ़ते हैं तो आपका रैंक उसी वजह से बढ़ता रहेगा और उसी रैंक के अकॉर्डिंग ही आपकी यहाँ पर सैलरी भी बढ़ती रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपको इससे रिलेटेड एक या दो साल का भी एक्सपीरियंस है रिलेटेड टू मैकेनिकल इंजीनियर तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी ने यहाँ पर लिख दिया experience level that is entry level position. ये इसलिए पोजीशन मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जिनके पास एक दो साल का भी एक्सपीरियंस है, मेरे भाई बहन अच्छी कंपनी में आना चाहते हैं, लाखों करोड़ों का पैकेज लेना चाहते हैं, तो इस कंपनी में चले जाना, आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी दोस्तों। अब अप्लाई किस तरह करना है, आपने अप्लाई नाउ का बटन यहाँ पर दिया है। जैसे ही अप्लाई नाउ का दोस्तों बटन दिया होगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपने जो क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसका पेज यहाँ पर ओपन होगा। एक चीज़ का दोस्तों ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको जो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर अगर आपने पहले अप्लाई किया तो लॉगिन कर सकते हैं। जो नए कैंडिडेट है क्रिएट एन अकाउंट पे जाएंगे। ये uk के अंदर जो है कंपनी रखेगी, ये वर्ल्ड वाइड टॉप की कंपनी है। अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाए कि आपको राइट है uk में, अगर आप uk से बाहर रह रहे हैं और हमारी वीडियो को देख रहे हैं, अगर यहाँ पर आपसे पूछा जाए अप्लाई करते हुए तो आपको बता देता हूँ, आपके पास uk का अगर वर्क परमिट या फिर वहाँ का पीआर या सिटीजनशिप नहीं है तो कंपनी आपसे इस तरह का पूछती है कि आपके पास राइट है काम करने का, तो आपने वहाँ पर नो करना है। फिर कंपनी पूछती है कि आपको स्पॉन्सर किया जाए उसके लिए, तो आपने तब येस करना है। इस तरह का अगर कोई भी आपके पास क्वेश्चन आए तो आपने उस चीज़ का ध्यान रखना है, आपने जो राइट बताना है वो आपके पास नो करना है और स्पॉन्सरशिप पूछा जाए तो येस करना है। फिर कंपनी क्या करती है, आपका सीवी शॉर्टलिस्ट करके आपका इंटरव्यू लेती है और फिर आपको जो है स्पॉन्सर करती है कंपनी के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपने अब क्या करना है, job opportunities पे अपना अकाउंट क्रिएट करना है। Choose password, first name, last name, country of residence India जाएगा, any company recruiter world wide privacy statement को पढ़ के आपके अकाउंट को क्रिएट करना और यहाँ पर फिर प्लेस साइन इन पे जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपने लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है, लॉगिन कर देना है। फिर यहाँ पर अपना रिज्यूमे अपलोड कर देना है और अपनी एजुकेशन हिस्ट्री जो है या फिर आपने जो है अपनी एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री यहाँ पर डालनी है और जो जो चीज़ें आपसे आप पूछी जाएँ तो वो यहाँ पर फिल करनी है। ठीक है, तो दोस्तों अगर किसी भी तरह का रिज्यूमे का टेम्पलेट चाहिए, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से कवर लेटर और टेम्पलेट ले सकते हैं अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड है। मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको बताई गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।